वाटसब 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 वटसब इव्यवान वेलकम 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 तो दिस रिविजन ओफ ऐसे 505 505 क्या कहता है 505 कहता है कि अगर एंटिटी के financial statement में 5 लिखा है ठीक है तो चेक करो क्या conforming party की books में भी balance 5 आ रहा है कि नहीं यारि conforming party भी same balance बता रही है कि नहीं, इसके लिए बस आपको एक procedure करना पड़ता है, इसको कहते है external confirmation, तो आपने देखना है, क्या sir, entity की books में जो balance है, वो conforming party से match हो रहा है कि नहीं, तो इसका नाम क्या बन गया sir, इसका नाम बन गया external confirmation, यह क्या है, यह audit evidence है, audit evidence which is obtained as a direct written response, direct का क्या मतलब है, auditor को directly मिलेगा, किसी और को मिलेगा, तो हम इसको direct नहीं मान सकते हैं, ठीक है sir, दूसरी चीज, it should be written response, मतलब orally अगर आपने call वगर आपे पूचा है, तो वो नहीं चलेगा, so it should be a direct written response, किसको मिलेगा, to the auditor, कहां से मिलेगा, from the conforming party, या उसको third party बोल दो, plus it can mean paper form, it can mean electronic form, और any other medium, ठीक है sir, अब एक बात बताओ, क्या हमने इसके उपर एक discussion की थी, याद है, ऐसे 500 में, paper form ज्यादा reliable रहेगा, या electronic form, sir paper form, always the paper documentary form, will be more reliable, इसके बाद हमने कुछ definitions वगर देखी थी, एक बार बस इनको read कर लेना, go through कर लेना, बहुत असान सी definitions है, फिर आता है sir, external confirmation procedure, ये जो external confirmation procedure है, क्या मैं इसको delegate कर सकता हूँ, या मुझे as the auditor, इस पर control करना पड़ेगा, sir control करना पड़ेगा, जो पूरा procedure है, इसको आपने अच्छे से control करना पड़ेगा, यानि, auditor has to maintain a control over the external confirmation procedure, अब इसके चार stages बताओ, तब से पहले ये decide करो, क्या जानना है, भेजने से पहले ये तो देखो, आपको जानना क्या है, तभी तो पूछोगे, हाँ, क्या जानना है, फिर decide करो, किस से जानना है, यानि, सबसे बहले देखेंगे, information to be confirmed or requested, फिर देखो, आपको किस से जानना है, यानि, आपने एक appropriate conforming party देखनी है, जिससी ये information, मिल सकती है, फिर तीसरी चीज़ क्या है, अब आप इस confirmation request को design करो, आपने इसको properly address करना है, सही बंदे को address वगरा करना है, प्लस, इसमें management की authorization होनी चीए, अगर management की authorization वगरा नहीं होगी, तो फिर आपको जवाब नहीं मिलेगा, एंड उसके बाद आप इसमें written information भी डालो, written information का क्या मतलब है, कि जब सामने वाली party इसको वापिस भीजे, तो किसको भीजे, तो जो auditor का address रहेगा, वो सब आप इसमें बताओगे, and last point क्या है, अब भेजदो यार, आप भेजदो महूरत निकल वाओगे क्या, यानि send the request, and last में follow up वगरा करके चलना, अगर सामने वाली party जवाब नहीं दे रही, तो आप follow up वगरा करके चलोगे, तो चार स्टेप का process है, क्या information चाहिए, किस से चाहिए, यानि appropriate conforming party, फिर आपने उस confirmation request को design करना है, address वगरा डाल देना, उसमें properly सामने वाले बंदे को address कर देना, plus return information दे देना, and आखरी में send and follow up, फिर एक बाँ बताओ, क्या information ले सकता हूँ, क्या मैं सिरफ account balances की amounts देख सकता हूँ, या मैं बाकी details भी ले सकता हूँ, सर आप उनके elements भी देख सकते हूँ, elements का क्या मतलब है, suppose अगर कोई debtor रहेगा, तो उसके साथ जो मेरा sales agreement है, वो भी देख सकता हूँ, जो sales contract है, वो भी देख सकता हूँ, agreement और contract synonyms है, plus क्या मैं agreement का छोटा agreement भी देख सकता हूँ, हाँ, तर वो छोटा agreement क्या था, side agreement, तो उगर उसका कोई side agreement है, जो उसका subsidiary agreement है, वो सब भी मैं पूछ सकता हूँ clear है clear है sir conforming party कोई है जिसको चीजों के बारे में पता है that is knowledgeable फिर आता है सर्थ हमारा favorite topic क्या हमें confirmation request को design करना है तो जब आप design करोगे ICI आपसे पूछेगा क्या-क्या factor देखने है तो मैंने कहा ICI ने क्या पूछा confirmation request को design करना है हम क्या बोलेंगे sir हमको design करना है हमारा love letter हमको design करना है हमारा love letter यानि love letter के लिए क्या लाए आर्चीज का card लेकिया हो आर्चीज के card में क्या देखेंगे sir उसका format एकदम प्यारे-प्यारे hearts होने चीए यानि आप देखोगे layout and presentation फिर क्या as it is card दे दोगे अपने दिल की बात लिखेंगे sir दिल की बात लिखेंगे उसको क्या कहते है assertions being addressed ये सब जो आप करोगे अपने prior experience के साब से करना बढ़ आपका prior experience भी कुछ अच्छा नहीं रहा है ये तो आप दिल की बात बोल रहे हो मैंने का चुप चाओ इदर focus करो prior experience अच्छा नहीं रहा है मतलब आपको लग रहे there is a risk of material misstatement कही ना कही risk of material misstatement हो सकती है आपको डरे कलको उसने मना ना कर दे तो मैंने का लव गुरू से बात कर लो यानि आप management की authorization and last point क्या था now the ball is in the court of other party यानि अब उस पे depend करते है वो हाँ बोलेगी या ना बोलेगी यानि the ability of conforming party to conform or provide the requested information क्या सारे के सारे points clear हैं हाँ sir ये तो हमारे दिल की बाते थी अब आता है sir next point एकदम बढ़िया वाला sir क्या मैं गया management के pass मैं गया management के pass मैंने management को का मुझे उस supplier को confirmation request भेजनी है मुझे उस supplier को confirmation request भेजनी है management कहते नहीं नहीं ये नहीं हो सकता मैंने का क्यों नहीं हो सकता सबसे पहले अगर management मना करें तो आप सबसे पहले क्या पूछोगे reason पूछोगे management कहती है यह नहीं हो सकता क्योंकि हमारा court case चल रहा है तो क्या तुम से reason सुनके वापस आ जाओगी या reason को लेके evidence भी लोगे sir evidence भी लेंगे यानि वो reason valid और reasonable है वो reason valid और reasonable है इसको लेके audit evidence लेंगे अब अगर audit evidence माल लो नहीं मिल रहा यानि management के मन में छोर है there can be a risk of material misstatement including the risk of fraud ओ अब अगर risk of material misstatement ज्यादा है तो testing ज्यादा करनी पड़ेगी इसका एक और angle इसका एक और angle क्या है जब आप अपना main audit procedure नहीं कर सकते तो सारे बच्चे बताओ अगर main audit procedure नहीं कर सकते तो क्या करे मैंने कहा alternate audit procedure करो alternate audit procedure already हमने सीख लिए debtors को check करने के लिए आप sales check कर सकते हो क्यों को properly sales हुई थी की नहीं shipping documentation अगर कोई debtor है तो उससे subsequently पैसा भी आएगा हाँ तो subsequent cash receipts देख लो इसी तरह creditor है तो उसका उल्टा कर दो सार उल्टा कर दे creditor को मैंने कहा creditor को उल्टा मत करो points को उल्टा करो मतलब अगर कल को कोई creditor है तो उसके case में subsequent disbursement यानि आपने year end के बाद उसको payments करी है उससे बता चल जाएगा क्या creditor है प्लस उसमें shipping documentation ही होगी goods receive होगी तो जो goods receive notes है वो सब आप देख सकते हो यानि आप alternate procedures कर सकते हो to get relevant and reliable audit evidence बट अगर management ने परशान कर रखा है अक्षे कुमार ने परशान कर रखा है तो कौन आया था शारुकान आया था टारुकान का क्या मतलब है मैंने का management ने परशान कर रखा है जल्दी से एक बाद chat box में thumbs up देदो जल्दी से एक बाद chat box में thumbs up देदो सारे बच्चे quickly give me a thumbs up in the chat box SA705 के साब से report को modify कर देंगे come on नहीं सर modify नहीं implications on the audit report modify नहीं करेंगे modify नहीं करेंगे implication on the audit report क्यों? क्योंकि अभी हमें नहीं पता ये area material है या नहीं हमको नहीं पता ये area material है या नहीं हम देखेंगे कि material है या नहीं उसके basis पे हम देखेंगे क्या SA705 के साब से होना चाहिए clear है? clear है sir अब आता है last topic of the day that we discussed in the class that is PCR, NCR ये PCR और NCR क्या था? सबसे पहले बात करते है positive confirmation request क्या होती है? सामने वाली party आपको reply करेगी in all the cases चाहे वो agreement करती है या नहीं करती है या फिर वो आपको information provide करेगी अब एक बाह बताओ ये इतनी अच्छी request है तो इसको क्या बोले? reliable audit evidence बट सर इसमें risk है, risk क्या है? वो आपको reply कर सकती है without even checking कि जो information आपने उनसे request करी ना चेक करने के लिए कि वो correct है या नहीं the other party में reply without verifying if the information is correct तो सर क्या करे? वो जो दूसरी type की confirmation request होती नहीं जिसमें आप information भरवाते हो हाँ, blank confirmation request वो भेजो ask the confirming party to fill the amount but इसमें भी जंजट है सर क्यों? जब उसको information check करके भरनी होगी बड़ी महनत लगेगी this can lead to a lower response rate because of the additional effort clear है? clear है सर NCR में क्या था? मैंने का कुछ नी negative है negative का क्या मतलब है जब सामने वाली disagree करेगी तभी वो reply करेगी but ऐसा भी तो हो सकता है उसको confirmation request कभी मिली नहो ऐसा भी तो हो सकता है उसको confirmation request मिली हो उसने ignore कर दिया हो हाँ सर so it provides less persuasive evidence than the positive confirmation request अब ICA क्या पूछेगा चार cases बताओ जो satisfy होंगे चार circumstances बताओ जो satisfy होंगे तब आप NCR यूज़ कर सकते हो I want the answers in the chat box चल दी से बताओ चार circumstances जब हम NCR को यूज़ कर सकते है मुझे वो rap सुनना है जो हमने rap याद किया था दो चीजे कम एक चीज ज्यादा ignore नहीं करने का किया है वादा come on दो चीजे कम एक चीज ज्यादा ignore नहीं करने का किया है वादा दो चीजे कम क्या थी मैंने का दो चीजे कम जो थी आओ न दो चीजे जो कम थी वो क्या थी risk of material misstatement कम है ऐसा सिर्फ हमने assess नहीं किया है test of control करके देखा है controls effective भी है ओ दूसरी चीज क्या कम थी exception rate is less low exception rate ज्यादा क्या है सर ज्यादा धेड सारे छोटे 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 एक जैसे items है इसको आप बोल सकते है large number of small small homogenous balances and last point क्या था वो हमको ignore नहीं करेगी disregard नहीं करेगी यानि ऐसे कोई condition नहीं है ऐसे कोई circumstances नहीं है that the other party में disregard our request clear है clear सर so last में बस एक बात ध्यान रखना सर क्या believe you can believe you can can के capital letters देखो believe you can बस अपने अंदर एक विश्वास रखो मैं कर सकता हूँ आपका आधा काम तो महीं हो गया आधा काम तो महीं हो गया और मैंने का आधा काम क्या पूरी class यहीं हो गई तो यहीं खुशी खुशी मन लगा के पढ़ते रहें खुशी से बढ़ेंगे तब ही आगे बढ़ेंगे have an awesome day ahead हमें राही audit के फिर मिलेंगे चलते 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 चलते